एक बार वर्षा के देवता इंद्र को घमंड ने घेर लिया। वे सोचने लगे कि मेरे कारण ही धरती की खुशहाली है। मैं मेघों को आदेश देता हूँ, तभी वे जल बरसाते हैं। इससे धरती पर खेती फलती फूलती है, पशु पक्षी आनंदित होते हैं और सभी जीवों की प्यास बुझती है। इसके बदले में मुझे क्या मिलता है? सम्मान करना तो दूर, कोई याद तक भी नहीं करता। ठीक है, मैं अगले कई वर्षों तक वर्षा नहीं करूँगा। धरती के प्राणियों की अक्ल अपने आप ठिकाने आ जाएगी। यह सोचकर इंद्र देवता ने मेघों को अपने महल में बंद कर दिया। आषाढ़ मास आ गया पर पानी न बरसा। आषाढ़ के आधे दिन भी निकल गए, बादल दूर दूर तक दिखाई न दिए। सावन बीता, भादो आया पर पानी की एक बूंद न बरसी। वर्षा के कोई आसार दिखाई न पड़ते थे। किसान बादलों की बाट देखते देखते थक चुका था। एक दिन उसने अपने बेटों से कहा, चलो खेत में हल चलाएँ। यदि इंद्र देवता अपना काम करना भूल गए तो हम अपना काम क्यों छोड़ें? किसान और उसके बेटों ने अपने खेत में हल चलाया। किसान कुछ दिन बाद अपने बेटों से बोला, चलो खेत में बिजाई करें। वे बीज लेकर खेत में पहुँचे और बुवाई का काम शुरू कर दिया। पेड़ की छाया में दुबका एक मेंढक यह सब देखकर बोला, खेत में बुवाई करने से क्या फ़ायदा होगा जब इतने दिनों से पानी ही नहीं बरसा। किसान ने उत्तर दिया, पानी भले ही ना बरसे, अनाज भले ही ना हो, पर हम अपना काम कैसे छोड़ दें? अगर पानी बारह बरस तक न बरसा तो मेरे पुत्र तो खेत में काम करना ही भूल जाएँगे। मेंढकी ने यह सुना तो वह भी बोल पड़ी, हाँ भाई, तुम्हारी बात ठीक है, चलो हम भी अपना काम करें। इतना कहकर लगे दोनों टर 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 करने। उनके टर टर सुनकर मोर वहाँ आ गया और कहने लगा, क्यों री मेंढकी, पानी बरसने के तो आसार है नहीं, तुम्हारे टर्राने से क्या फ़ायदा? मेंढकी बोली, अगर पानी बारह बरस तक ना बरसे तो क्या मैं टर्राना छोड़ दूँ? मैं तो टर्राना भूल ही जाऊँगी, भला मैं अपना कर्म क्यों छोड़ूं? मोर को मेंढकी की बात जच गई और पिहू पिहू की आवाज़ गूंज उठी। इंद्र ने यह सब देखा और सोचने लगे, मैंने तो अपना काम बंद कर दिया, लेकिन ये सब तो अपने काम में जुटे हैं। इस रहस्य का पता लगाना होगा।
इंद्र भेष बदलकर किसान के पास आए और पूछा, भैया, जब मेघ बरसने के आसार ही नहीं है तो तुम खेती क्यों किए जा रहे हो? किसान बोला, वर्षा करने वाला अपना काम करे या ना करे, वह ठहरा देवता, हमारे लिए तो काम ही सर्वोपरि है। मेंढक भी बोल पड़े, टर टर कर बादलों को बुलाना हमारा काम है, वे आए या ना आए, यदि हम टर्राना छोड़ दें तो हमारी संतानें तो टर्राना भूल ही जाएँगी। अब मोर भी बोल उठे, पीहू पीहू करना हमारा कर्म है, शेष सब बातें छोटी है, इसलिए हम तो अपना कर्म नहीं छोड़ेंगे। वर्षा के बिना पेड़ पौधे, जानवर, पक्षी सभी परेशान हो उठे। लोग हर समय आसमान की ओर टकटकी लगाए देखते रहते। किसान, मेंढक और मोर की बातें सुनकर इंद्र की आँखें खुल गईं। उन्हें अपनी भूल समझ में आ गई। उन्होंने तुरंत अपने महल का फाटक खोलकर बादलों को आज़ाद कर दिया। आज़ादी की खुशी में बादल दौड़ते भागते आसमान में चारों ओर छा गए। उनकी खुशी की गड़गड़ाहट से पूरा आसमान गूंज उठा और कुछ ही समय में वर्षा होने लगी। किसान, मेंढक और मोर के कर्म की जीत हुई। Thank you. Please subscribe my channel.